हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit है। ये मैंने नई सीरीज स्टार्ट करी है जहां पर मैं कुछ कंसेप्ट्स भी डिस्कस कर रहा हूं। काफ़ी सारे स्टूडेंट के मैसेजेस थे और कमेंट बॉक्स में भी कमेंट होता है कि सर आप क्वेश्चन तो कराते हैं पर साथ में थोड़े कंसेप्ट्स भी बता देंगे तो हमारे लिए अच्छा रहेगा। तो मैंने ये सीरीज स्टार्ट करी और कोशिश ये है कि CSIR-NET जो एग्जाम होने वाला है उससे पहले मैं आपको जितने भी कंसेप्ट्स हैं और शॉर्ट नोट्स है वो मैं बताऊं, फिर उस पर बेस्ट कुछ क्वेश्चंस बताऊं तो आपके कंसेप्ट्स क्लियर हो। और CSIR-NET और GATE और CUET exam पे बेस्ट जो क्वेश्चंस हैं वो मैं कराऊंगा विद the concepts. तो सुन देखिए, तो सुन आज की जो क्लास के अंदर मैं पढ़ाने वाला हूं divisibility रूल एंड simplification. तो divisibility रूल में सबसे पहले हम बात करें टू की divisibility. तो अगर हमारे पास कोई भी नंबर है जिसका एंड डिजिट टू, फोर, सिक्स, एट या जीरो आ रहा है तो वो हमेशा टू से डिविजिबल होगा। बड़ा इजी रूल है ये, है ना। इसमें हम बात करें थ्री की divisibility का रूल। तो सुन किसी भी नंबर का सम अगर थ्री से डिविजिबल है तो वो पूरा नंबर थ्री से डिविजिबल होगा। जैसे मैं आपके सामने बोलूं कि थ्री, वन, फाइव, अगर आप देखो तो इन तीनों को जोड़े तो यार ये हमारे पास क्या आ रहा है, सुन नाइन आ रहा है, देखो आप, और नाइन जो है वो थ्री से डिविजिबल होता है, इसका मतलब ये नंबर भी थ्री से डिविजिबल होगा। क्लियर है, ये हमारे पास रूल होता है। फोर की divisibility के रूल की बात करी जाए, if the number formed by the last two digit is divisible by four. जैसे अगर मैं आपसे बात करूं कि टू फिफ्टी सिक्स, अगर लास्ट के ये दो डिजिट है, अगर ये फोर से डिविजिबल है तो ये पूरा नंबर जो होगा ये फोर से डिविजिबल होगा। इसमें जो फाइव की divisibility होती है इसमें क्या होता है, अगर एंड डिजिट फाइव है या जीरो है तो यार वो फाइव से क्या हो जाएगा, डिविजिबल हो जाएगा, राइट, है ना। नॉर्मली हम जानते हैं, बड़ा इजी रूल है। सो इसमें बात करें divisibility ऑफ सिक्स, अगर कोई नंबर टू से भी डिविजिबल है और थ्री से भी डिविजिबल है तो वो नंबर सिक्स से डिविजिबल होगा। जैसे मैं आपके सामने एक एग्जांपल लेता हूं, टू, वन और सिक्स। तो सुन टू वन सिक्स ले तो लास्ट वाला जो नंबर है वो टू से डिविजिबल है, मतलब ये पूरा का पूरा टू से भी डिविजिबल है। और इसका सम लें, सम कितना आ रहा नाइन, जो कि हमारे पास थ्री से डिविजिबल है। तो ये जो टोटल नंबर होगा ये हमारे पास सिक्स से डिविजिबल हो जाएगा, क्योंकि ये पूरा नंबर दो से भी डिविजिबल है एंड तीन से भी डिविजिबल है। क्लियर है। तो सुन divisibility ऑफ सेवन का रूल क्या होता है कि अगर हमारे पास कोई भी नंबर लिखा हुआ है, उस नंबर का जो एंड है, जो यूनिट डिजिट है, उसको ट्वाइस करके आगे के नंबर से माइनस कर दिया जाए और अगर वो सेवन से डिविजिबल है तो ये पूरा नंबर सेवन से डिविजिबल होगा। जैसे मैं आपके सामने एक एग्जांपल लेता हूं, टू सेवन थ्री, ये सेवन से डिविजिबल है कि नहीं है। तो इसमें हम क्या करेंगे, जो लास्ट डिजिट पकड़ते हैं इसको लेते हैं और इसको ट्वाइस करते हैं सिक्स, और इसको ट्वेंटी सेवन से माइनस कर लेते हैं। तो बेटा इसको ट्वेंटी सेवन से माइनस करूंगा तो ये ट्वेंटी वन आएगा और ट्वेंटी वन सेवन से डिविजिबल है, मतलब ये नंबर पूरा का पूरा सेवन से डिविजिबल हो जाएगा। क्लियर है, ये रूल होता है यहाँ पे। अब बात करेंगे इसमें divisibility ऑफ 8 के बारे में। If the number form by the last 3 digit is divisible by 8, मतलब अगर लास्ट के 3 डिजिट 8 से, जैसे 2 की बात करें तो लास्ट का डिजिट अगर 2 से डिविजिबल है तो वो 2 से डिविजिबल होगा। अगर लास्ट 2 डिजिट 4 से डिविजिबल है तो 4 से डिविजिबल होगा। अगर लास्ट 3 डिजिट 8 से डिविजिबल है तो वो 8 से डिविजिबल होगा, राइट। ये रूल है हमारे पास। सो 9 की बात करें तो 9 में हमारे पास क्या होता है, if the sum of the digit is divisible by 9, अगर कोई भी नंबर हमारे पास दे रखा है, अगर उसका सम अगर करें और वो 9 से डिविजिबल हो, जैसे 3 की divisibility का रूल है सेम टू सेम 9 वाला होता है। जैसे मैं आपके सामने बात करूं 216, भैया इसको ऐड करेंगे तो 9 आएगा और 9 9 से डिविजिबल है, तो ये पूरा का पूरा नंबर जो होगा ये 9 से डिविजिबल होगा। आप करके देख सकते हैं। स्टूडेंट 10 की divisibility सीधी है, लास्ट में 0 आना चाहिए। 11 की divisibility को सुनने की कोशिश करिए, ये बड़ा अच्छा कंसेप्ट है 11 की divisibility, है ना। स्टूडेंट 11 की divisibility को समझने की कोशिश करें तो यार यहां से हम एक नंबर लेते हैं। मान लीजिए मैंने एक नंबर लिया 1331, आपसे बोला जाए कि क्या ये 11 से डिविजिबल है, तो हम क्या करेंगे, इसके ऑल्टरनेट नंबर लेते हैं, एक ये लेता हूं, एक ये लेता हूं, राइट। इन दोनों को जोड़ा 4, इन दोनों को जोड़ा 4 और दोनों को माइनस करता हूं। अगर ये 11 से डिविजिबल है, देखो 0 आ रहा है और 0 जो होता है वो 11 से क्या होता है, डिविजिबल होता है। इसका मतलब ये नंबर हमारे पास क्या हो जाएगा स्टूडेंट, 11 से डिविजिबल हो जाएगा। क्लियर है, ये ध्यान देने की जरूरत है। जैसे आप कोई भी नंबर बना दो, जैसे मैं आपके सामने एक नंबर बनाता हूं 1 2, यहां पे लिखा मैंने 3, फिर यहां पे मैंने लिखा यहां पे 2 ले लिया, फिर यहां पे मैंने ले लिया 4, तो सुन यहां से हमारे पास क्या आएगा 1 2 4 4 8, तो मुझे यहां चाहिए 4। अब सुन ये नंबर ले लो, देखो आप, है ना, ये 11 से डिविजिबल है। आप बोलो कैसे, देखो इनका सम लो आप, कितना आएगा 1 प्लस 3 प्लस 4, और सुन इनका सम लो, कौन सा, इनका सम लो, ये ये और ये, बेटा इसको लो आप और इसको इससे माइनस कर दो 2 प्लस 2 प्लस 4 से, देखो ये 0 आ रहा है और 0 11 से डिविजिबल होता है, इसका मतलब ये नंबर जो होगा ये 11 से डिविजिबल होगा। तो यार यहां तक आपको पता होना चाहिए, इस पर बेस्ड कभी कभी क्वेश्चन बन जाता है। इसमें simplification अगर आप करना चाह रहे हैं तो यहाँ पे फार्मूले पता होना चाहिए। मैं फार्मूले बताना चाह रहा हूँ, नॉर्मली ये सब फार्मूले आपको पता होना चाहिए। एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर हमारे पास ये होता है, एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर हमारे पास ये होता है, एक्स प्लस वाई का whole square minus x minus y का होल स्क्वायर ये फोर एक्स वाई होता है। अगर इन दोनों को जोड़े तो हमारे पास इसकी वैल्यू ये होती है। एक्स प्लस वाई का क्यूब का फार्मूला ये होता है, एक्स माइनस वाई के क्यूब का फार्मूला ये होता है, x square minus y square को हम इस तरह से लिख सकते हैं, x power n minus a power n को एक्स माइनस ए हमेशा डिवाइड करता है। इसमें इसकी बात करें तो ये फार्मूला ये होता है x cube plus y cube is equal to x plus y x square plus y square minus x y. X cube minus y cube का फार्मूला ये होता है, याद रखने की जरूरत है। इसमें x plus y plus z का होल स्क्वायर होता है x square plus y square plus z square, two x y two y z two z x होता है। इसमें x cube plus y cube plus z cube minus three x y z जो होता है वो होता है x plus y plus z into x square y square z square minus x y minus y z minus z x होता है। इसी टाइप से अगर x plus y plus z zero हो जाए अगर ये जीरो हो जाए तो भैया इसकी वैल्यू पूरी की पूरी जीरो हो जाएगी, तो यार ये जो है ये हमारे पास थ्री एक्स वाई जेड के बराबर आ जाएगा, राइट। तो ये कुछ रूल है जिसके बारे में आपको पता होना अति आवश्यक है। इसमें इस पर बेस्ट कुछ क्वेश्चन बताना चाहूंगा मैं आपको। तो सुन, पहला क्वेश्चन हमारे पास ये दे रखा है कि A cube plus B cube is equal to two one seven and A cube plus B cube plus C cube is equal to D cube. Then आपसे पूछा जा रहा है कि A plus B plus C plus D की वैल्यू क्या होगी। इसमें जब भी ऐसा प्रश्न आता है तो यार ये हीट एंड ट्रायल्स आप इजीली कर सकते हैं। दो ऐसे नंबर जिनका क्यूब हमारे पास 217 आ रहा है, तो आपके पास एक काम करते हैं, नंबर का क्यूब लिख लेते हैं, है ना। वन का क्यूब, टू का क्यूब, थ्री का क्यूब, फोर का क्यूब, है ना, फाइव का क्यूब, सिक्स का क्यूब, ये कुछ नंबर ले लो ताकि यहाँ तक आपको समझ में आएगा। सुन, वन का क्यूब वन होता है, टू का क्यूब एट होता है, ये हमारे पास ट्वेंटी सेवन होता है, ये हमारे पास सिक्सटी फोर होता है, ये हमारे पास वन ट्वेंटी फाइव होता है। और सुन ये जो आएगा ये हमारे पास आएगा छः and two one six, I think ये हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू होती है। अब सुन यहाँ पे देख रहे हैं कि इसका जो सम आ रहा है वो टू वन सेवन आ रहा, तो ऑब्वियसली जो नंबर होगा वो ये होगा, भाई इन दोनों का जोड़ जो आ रहा है टू वन सेवन आ रहा है, इसका मतलब जो ए है वो हमारे पास कितना होगा, वन क्यूब होगा, और ये हमारे पास सिक्स क्यूब होगा। तो ए की वैल्यू वन आ गई, बी की वैल्यू सिक्स आ गई। क्लियर है। अब देखो यहाँ पे इसमें इसकी जो वैल्यू है बेटा वो हमारे पास कितनी आ रही है, टू वन सेवन आ रही है। अरे भाई A cube plus B cube two one seven है, plus C cube is equal to D cube. तो बेटा हम क्या करते हैं यहाँ पे D cube minus C cube is equal to two one seven. बेटा मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं कि दो नंबर के क्यूब का डिफरेंस हमारे पास टू वन सेवन आ रहा है। तो बेटा दो नंबर के क्यूब का डिफरेंस टू वन सेवन कब आएगा हमारे पास, ये ध्यान देने की जरूरत है। तो सुन देखिए यहाँ पे हमारे पास ये नंबर दे रखे हैं, क्लियर है। इसमें यहाँ पे आप सेवन क्यूब, एट क्यूब और नाइन क्यूब की वैल्यू भी आप निकाल लीजिए, क्योंकि अल्टीमेटली यहाँ पे हमें हिट एंड ट्रायल लगाना पड़ेगा। दो क्यूब का डिफरेंस हमारे पास टू वन सेवन आ रहा, तो किन का डिफरेंस हमारे पास टू सेवन, देखो अल्टीमेटली आप ये दो नंबर तो ले नहीं सकते, इनमें से किसी का डिफरेंस हमारे पास टू वन सेवन नहीं आएगा, राइट। तो टू वन सेवन हमारे पास यहाँ पे देखेंगे तो इसमें इन दोनों का डिफरेंस आएगा। अगर आप देखेंगे तो नौ में से दो गया तो सात आ रहा है, वैसे यही आ रहा है हमारे पास, बाकी तो सात कहीं नहीं आ रहा। अगर आप यूनिट डिजिट से पता कर लोगे तो सुन ये हमारे पास हो जाएगा nine cube minus eight cube आएगा, that is equal to two one seven. तो सुन जो डी की वैल्यू आएगी वो नाइन आएगी और सी की वैल्यू जो आएगी वो हमारे पास एट आ जाएगी। अब आपसे पूछा रहा है कि A plus B plus C plus D की वैल्यू क्या आएगी, तो सुन ए की वैल्यू हमारे पास वन आ रही है, बी की वैल्यू सिक्स आ रही है, सी की वैल्यू एट आ रही है और डी की वैल्यू हमारे पास क्या आ रही है, नाइन आ रही है, है ना। तो नौ और एक दस, दस और छः हमारे पास सोलह, सोलह और आठ चौबीस। तो सुन डी ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, करेक्ट आ जाएगा। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को बहुत इजीली कर सकते हैं। सो नेक्स्ट दे रखा है कि suppose n is positive integer then n square plus n into two n plus one है। सो ऐसा क्वेश्चन CSIR-NET में आया हुआ है, यार ये किससे डिविजिबल होगा। तो जब भी ऐसा प्रश्न आता है कि यार n square plus n into two n plus one किससे डिविजिबल होगा, तो आप जब भी ऐसा प्रश्न आए तो दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, एन की वैल्यू पुट कर दो। एन की वैल्यू वन रखोगे तो यार ये आएगा one plus one into two plus one, तो इसमें ये सिक्स आएगा। ये एन की वैल्यू वन रखिए, इसमें एन की वैल्यू टू रखता हूं मैं, टू रखूंगा तो ये कितना आएगा हमारे पास चार प्लस दो इंटू ये आएगा हमारे पास पाँच, तो सुनिए आएगा छः इंटू पाँच। अगर मैं बात करूं n की वैल्यू थ्री रखता हूं, थ्री रखूंगा तो ये कितना आएगा, सो नाइन प्लस थ्री, और यहां रखूंगा तो सुनिए आएगा सात, क्लियर है। तो सुनिए ये आएगा हमारे पास बारह इंटू सात, क्लियर है। तो सुनिए यहाँ पे अगर हम n की वैल्यू फोर रखें तो ये आएगा सोलह, सोलह और चार, है ना, सोलह और चार बीस आएगा, आई थिंक ये ट्वेंटी आ रहा है, है ना, ठीक है, आई थिंक चार चौका सोलह और चार बीस, राइट। एंड सुन ये आएगा हमारे पास आठ और एक नौ आएगा। तो सुन आप देखेंगे तो ये आएगा नाइन इंटू ट्वेंटी। तो यार ये सब के सब जो नंबर है, ये नंबर है, ये नंबर है, ये नंबर है, ये नंबर, सब के सब सिक्स से डिविजिबल है। देखिए आप, ये भी छः से डिवाइड हो रहा है, ये भी छः से डिवाइड हो रहा है, ये भी छः से डिवाइड हो रहा है, सुन ये भी छः से डिवाइड हो जाएगा। तो हर नंबर हमारे पास क्या होगा, सुन सिक्स से डिविजिबल आएगा, राइट। तो सुन डी ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, करेक्ट आ जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आपसे बोला जा रहा है कि q power minus a is equal to one upon r, r power minus b is equal to one upon s and s power minus c is equal to one by q। तो आपसे पूछा जा रहा है कि यार ए बी सी की वैल्यू किसके बराबर होगी। तो सुन जब भी ऐसा प्रश्न आए तो हम क्या करेंगे, सुन ये आपके पास दे रखा है कि q minus a is equal to one upon r, r minus b is equal to one upon s and soon s minus c की पावर वन बाय क्यू दे रखा है, राइट, एस माइनस सी है, क्लियर है। तो सुन यहां से हमारे पास क्या आएगा, सुन अगर आ बात करें आर की वैल्यू, तो आर की वैल्यू हमारे पास क्यू पावर ए आ जाएगा, राइट। अगर मैं बात करूं एस की वैल्यू क्या आएगी, तो सुनिए आर पावर बी आ जाएगी। अगर मैं आपसे बात करूं क्यू की वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, तो यार एस पावर सी आ जाएगी। सुनिए हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू आएगी। अरे भाई समझ रहे हो, अरे यार आर इधर ले आओ, इसको नीचे लाओ, पावर ऊपर जाएगी तो पॉजिटिव हो जाएगी, राइट। अब हम क्या करते हैं, सुन यहाँ पे मैं काम करता हूँ Q power A B C करता हूँ, है ना। क्यू की पावर में क्या करता हूँ, सुन ए बी सी करता हूँ, इसकी वैल्यू निकालता हूँ क्या आएगी। तो सुन यहाँ पे क्या आएगा, Q power A into B C हो जाएगा। अब सुन क्यू पावर ए की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे क्या होती है, सुन क्यू पावर ए की वैल्यू आर आती है, राइट। तो बेटा मैं इसे लिख सकता हूँ आर पावर बी सी हो जाएगा, राइट। अब मैं क्या करता हूँ, R power B power C कर देता हूँ। अब आर पावर बी की वैल्यू हमारे पास कितनी आ रही है भैया, एस आ रही है, तो बेटा ये एस पावर सी हो जाएगा, है ना। तो सुन एस पावर सी की जो वैल्यू है वो हमारे पास किस, किसके बराबर आती है बेटा, क्यू के बराबर आएगी। तो हम यहाँ पे लेके चले थे Q power A B C जो कि क्यू पावर वन के बराबर आ गया। इसका मतलब भैया ए बी सी जो होगा वो हमारे पास किसके बराबर होगा, वन के बराबर हो जाएगा। तो सुन सी ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगा, करेक्ट आएगा। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को बहुत ईजिली आप कर सकते हैं। सुन ऐसे और भी क्वेश्चन अगर आप प्रैक्टिस करना चाह रहे हैं तो मेरी जो General Aptitude की बुक है ये अमेजोन पे अवेलेबल है, इसको आप बाय कर सकते हैं। इसी टाइप से IIT JAM CUET and CSIR NET GATE की बुक भी अगर मैथमेटिक्स के लिए चाहें तो आप अमेजोन से बाय कर सकते हैं, ये फ्लिपकार्ट पे भी अवेलेबल है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, given that a and b are the integer and आपसे बोला जा रहा कि a plus a square b cube is odd. सुन इसकी जो वैल्यू है वो हमारे पास क्या दे रखी है, ओड दे रखी है ना, ये क्यूब है हमारे पास, राइट। तो सुन हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब हम ऑप्शन लेके चलेंगे कि अगर मैंने ले लिया फर्स्ट केस है ना, कि मैंने ले लिया कि ये भी इवन है और बी भी इवन है, मैंने दोनों को इवन इवन ले लिया, क्लियर। ये भी इवन ले लिया, ये भी इवन ले लिया, है ना। अब इवन है तो आप वैल्यू पुट करके देख लो, सबसे बढ़िया है ना। मैं काम करता हूँ टू ले लूँ, टू लेके देखता हूँ, है ना। तो बेटा ये टू आ जाएगा, प्लस ये रखेंगे तो चार, और यार यहाँ रखेंगे तो ये भी हमने एक बी दोनों के लिया, तो इसको मैं टू ले लूँ और इसको मैं ले लूँ फोर, चलो ठीक है, है ना। या तो फोर करेंगे तो सुनिए कितना आएगा, आ, चार है तो चार चौक सोलह, सोलह चौके चौसठ, सिक्सटी फोर आएगा। तो बेटा ये इवन आ रहा है, ये भी इवन आ रहा है, तो भैया ये तो पूरा का पूरा इवन आ जाएगा, जबकि ये तो बोल रहा है ओड आना चाहिए। सो सुन ये केस जो है इवन इवन वाला, दिस इज नॉट पॉसिबल, है ना। तो सुन बी ऑप्शन हमारे पास इनकरेक्ट हो जाएगा। अब मैं बात करता हूं सुन सेकंड वाला ऑप्शन, यहां पे बोल रहा है कि ए एंड बी दोनों ओड है, तो मैं इसको भी ओड ले लूं और सुन इसको भी ओड ले लूं, क्लियर है। तो मान लीजिए मैंने ए की वैल्यू ले ली वन और बी की वैल्यू ले ली मैंने थ्री, है ना, दोनों ओड है। चेक करते हैं भैया ओड आ रहा है क्या, इसकी वैल्यू लगा के रख लो ना, दिमाग लगा लो, वैल्यू पुट करके देख लो, समझ में आ जाएगा। तो सुनिए वन रखा मैंने और ये आएगा वन का स्क्वायर और सुन थ्री की पावर क्यूब, तो ये ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, है ना। तो सुन ट्वेंटी सेवन प्लस वन, तो भैया ये तो ट्वेंटी एट आ रहा, ये तो इवन आ रहा, जबकि हमारे पास तो ओड आना चाहिए यार, भैया ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा, राइट। थर्ड पॉइंट लेते हैं। थर्ड हमारे पास क्या बोला कि A is even and B is odd. क्या बोल रहा है, A is even and B is odd. तो एक काम करते हैं, ए को ले ले टू, बी को ले ले थ्री, रख के देख लो भैया क्या आ रहा है, है ना, दो मिनट में पता पड़ जाएगा, है ना। तो सुन जब भी ऐसा प्रश्न आए तो इस तरह से आपको करना है। तो ए की वैल्यू टू लो तो यार ये टू होगा, प्लस ये फोर हो जाएगा, और सुन इसकी वैल्यू हमारे पास क्या आ रही है ट्वेंटी सेवन, है ना। तो यार जब इसको ऐड करोगे तो टू प्लस ये आएगा हमारे पास सात चौक अट्ठाईस, आठ और आठ और दो दस, भैया तो इवन आ रहा है यार, या तो ये भी हमारे पास इनकरेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अब बात करते हैं सुनो हमारे पास यहाँ पे फोर्थ पॉइंट कि ए इज ओड और बी इज इवन. तो यार मैं एक काम करता हूं, ए की वैल्यू वन ले लूं, बी की वैल्यू टू ले लूं, देख लेते हैं यार इससे हमारे पास क्या वैल्यू आ रही है, है ना। तो सुनिए वैल्यू पुट करके देखते हैं, यहाँ से हमारे पास ये ओड आ रहा है कि भैया ओड आना चाहिए, है ना। तो यार ए की वैल्यू वन रखे तो one plus one square and ये आएगा हमारे पास टू का क्यूब तो एट आ जाएगा। तो यार one plus eight that is equal to nine, yes it is correct, odd आ रहा है। तो यार इस प्रकार से इस क्वेश्चन को बहुत इजीली आप कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आपसे बोला जा रहा कि what is the value of x, आपसे पूछा रहा है कि एक्स की वैल्यू क्या होगी अगर ये इसके बराबर है। तो सुन जब भी इस प्रकार का कोई भी क्वेश्चन आता है तो 81 है, तो सुन 81 को हम क्या लिख सकते हैं, थ्री पावर फोर लिख सकते हैं, इंटू सुन यहाँ पे आएगा हमारे पास टू की पावर फोर अपॉन फाइव की पावर टू, मैं इसको ऐसा लिख रहा हूं, एंड पावर एक्स प्लस टू, और सुन यहाँ डिवीजन है, जब भी डिवीजन को मल्टीप्लीकेशन करा उसको उल्टा कर दो, तो ये आएगा हमारे पास five by three power two x plus four is equal to one forty four. इसमें वन फोर्टी फोर का मतलब क्या होता है, बारह इंटू बारह, बारह इंटू बारह मतलब ये हमारे पास आएगा सोलह इंटू नौ, that is three power two into two की पावर फोर। क्लियर है, मैं ऐसा लिख सकता हूँ, ठीक है। अब इसमें यहाँ पे क्या करते हैं, हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं, तो ये आएगा थ्री पावर फोर इंटू ये आएगा हमारे पास टू की पावर फोर एक्स plus eight upon ये आएगा फाइव की power two x plus four into सुनिए आएगा फाइव की power two x plus four divided by three की power two x plus four. तो बेटा आप देख रहे हो यहाँ पे, और is equal to three power two into two की पावर फोर। तो बेटा आप देख रहे हो यहाँ पे हमारे पास टर्म कैंसिल हो रही, कौन सी वाली, ये वाली टर्म से ये वाली टर्म क्या हो रही है हमारे पास कैंसिल हो रही है, राइट। अब हम क्या करते हैं, इन सभी पावर को ऊपर ले जाते हैं, तो इसको मैं ऊपर लेके जाता हूँ। तो यार यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, ध्यान दीजिएगा, जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा थ्री पावर फोर माइनस, सुनिए पावर ऊपर जाके माइनस होगी तो माइनस का टू एक्स माइनस का फोर, राइट। और सुन यहाँ पे हमारे पास ये तो माइनस कर दी और ये तो एज इट इज हमारे पास यही है, टू की power four x plus eight is equal to three power two into two power four हो जाएगा। बोलो भैया सही है। नाउ अब हम क्या करेंगे, सुन यहाँ पे कैंसिल करेंगे तो ये आएगा थ्री की पावर माइनस का टू एक्स एंड टू की पावर, सुन यहाँ पे क्या आएगा four x plus eight is equal to three power two into two की पावर फोर हो जाएगा। बेटा हम क्या करते हैं, इसकी पावर को इसकी पावर, तो minus two x is equal to two हो जाएगा और ये आएगा हमारे पास four x plus eight is equal to four हो जाएगा। बेटा यहाँ से कैंसिल करेंगे तो एक्स की वैल्यू माइनस वन, अगर आप इसको चेक करना चाहें तो four x is equal to minus का फोर, भैया एक्स की वैल्यू माइनस वन, तो यार दोनों केस में हमारे पास एक्स की वैल्यू क्या आ रही है, माइनस वन आ रही है। तो यार बी ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगा, करेक्ट आएगा। तो इस प्रकार से इस टाइप के क्वेश्चंस को आप बहुत इजीली कर सकते हैं। इसमें यार ये क्वेश्चन कमेंट बॉक्स के लिए और इसको सॉल्व करने में आपको कितने सेकंड्स लगे प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। इस टाइप की और भी वीडियोस अगर आप देखना चाह रहे हैं यार यहाँ जाके आप पूरी की पूरी वीडियोस देख सकते हैं। अगर आप CSIR NET GATE के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखना चाह रहे हैं जनरल एप्टीट्यूड के, तो यहाँ जाके देख सकते हैं और यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.